नमस्कार बच्चों आप सभी का स्वागत है गुड मॉर्णिंग मैं नितिन स्वास्तों आपका स्वागत करता हूं आपके चैनल यूनिक ऑल लाइन गुरू पर और आज से आपका मैं स्टार्ट कर रहा हूं पाइथन में आज का बच्चों टॉपिक है लूप लूप एक ऐस को पॉल विशह है जिस पर कि हम लोग आज से शुरुवात कर रहे हैं आपको निरंतर हम लोग वीडियो देंगे तो आप उसको देखें यह जरूर आपके लिए बच्चों फायदेमंद होगा तो लेट स्टार्ट विथ लूप आईए मैं बताने की कोशिश करता हूँ कि लूप है क्या बच्चों ध्यान से समझेगा आज का जो टॉपिक है वो है लूप लूप एक ऐसी कला है एक ऐसी युकती है एक ऐसा टूल है जिसके द्वारा आप रिपीटेड टास्क को रिपीटेड का मतलब क्या होता है बच्चों बार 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 किसी टास्क को दोहरा सकते हैं किसी टास्क को एक्जिक्यूट कर सकते हैं तो अगर लूप के बारे में मैं कुछ लिखूं तो कहा जा सकता है कि loop is the way, way मने होता है तरीका to execute set of statements. लूप एक ऐसी युपती है लूप एक ऐसी कला है जिसके द्वारा रिपीटेट टास्क अर्था जो कारे आपके लिए मुश्किल है बार बार जिसके लिए आपको लिखना पड़ता है वो कारे लूप की मदद से बले ही आसानी से हम perform कर सकते हैं और आज ये जो लूप ये जो लूप मैं बता रहा हूं आपको ये किस language पर आधारित है तो ये लूप आधारित है आपका python python एक बहुत ही powerful language है आप जानते हो आज के समय की most useful, most prominent कह सकते है most easy और most कह सकते हो कि powerful language अगर कोई है programming में तो वो आपकी python है और python आपको पूरी तरीके से लूप को चलाने की, loop को यूज करने की, loop को प्रियोग करने की सुविधा दे रही है तो आईए जाना जाए बच्चों की python में कितने प्रकार के loops उपलब्द है तो देखिए python language में तुम्हारे प्रमुख जो loop है वो दो है पहला जिसके बारे में मैं जिक्र कर रहा हूं वो है while और दूसरा जिस loop का जिक्र हम लोग करेंगे वो कौन सा है for loop तो देखिए while और for ये दो statement उपलब्द है तुम्हारे कौन-कौन से ये दो different statements available है जिनकी मदद से आप python में looping जैसी situation को loop जैसे कारे को perform कर सकते हैं या मैं कहूं तो loop बच्चों बना सकते है बहुत ही कमाल के ये दो statements है तो आईए दिखाते हैं कि how to create loops कैसे हम loop का निर्मा लूप करेंगे सबसे पहले ये जानना जरूरी है फिर हम कोई example ले पाएंगे लूप कैसे बनाते हैं यदि आपको लूप का निर्मान करना है तो तीन बातों का ध्यान देना पढ़ेगा बच्चों कितनी बातों का ध्यान देना होगा आपको तीन different चीजों का ध्यान देना होगा कि सबसे पहला कि इनीशल वैलू कि आपके लूप की इनीशल वैलू क्या होगी दूसरी किस बात का ध्यान देना होगा लूप की कंडिशन का कि वो लूप कहां से कहां तक बच्चो चलेगा और तीसरी किस बात का ध्याना ध्यान दोगे आप जिसको आप कहोगे increment या आप करना चाहोगे क्या decrement ये तीन बातें अगर आप बता पा रहे हैं सही से तो निश्यत तोर पर कोई डाउट नहीं है बच्चों आप लूप का निर्मान कर लोगे इसली कर लोगे आई रिपेट अगें पाइथन में दो लूप उपलब्ध हैं वह दो लूप कौन-कौन से हैं तो एक है तुम्हारा फॉर और दूसरा कौन है वाइल जब सबसे जनरल लूप है जिसका मैं पहले आपके लिए जिक्र करने वाला हूँ वो कौन सा है आपका वो आपका रहेगा आपका वाइल लूप और वाइल बता लेंगे तभी उसके बाद स्टार्ट करेंगे कौन सा फॉर लूप तो मुझे उम्मेद है बच्चों इतनी बात तो आपकी समझ में आ गई होगी कि पूल है एक युकती है एक तरीका है जिसके द्वारा आप रिपीटेड स्टेट्मेंट्स को बार बार एक्जिक्यूट कर सकते हैं सोचिए अगर आपको कोई काम सपोज कीजिए हेलो ही प्रिंट करना है आपको हेलो प्रिंट करना है तो आप मुझे बताइए हेलो को अगर आपको 100 times print करना होगा तो कैसे करोगे एक तरीका है आपके पास कि 100 times print statement को use करें 100 times print statement को use करें और hello print हो जाएगा no doubt लेकिन आपको जब बताइए hundred times कि आप hello को लिखेंगे तो यह आपके लिए आसान होगा कहीं से आसान नहीं होगा चलिए आप कहेंगे सर हम cut copy paste कर लेंगे लेकिन बेटा तब भी आपको repeated work बार बार करना होगा इसका सरल सरल और समुचित उपाए जो है वो कौन सा है लूप का निर्मार कर लो एक बार लूप चलाना सीख लो और लूप एक ऐसी कला है ना जो हर जगह खाली python में ही नहीं है python के अलावा भी बहुत सारी ऐसी भाषाएं या language हैं जहां पर हम उप्योग करते हैं किसको लूप को उप्योग करते हैं तो आए ये मैं आप समझाने की कोशिश कर रहा हूं तीन बाते initial value लूप की condition और increment या increment अगर आप ये तीन बाते बता ले गए तो आप लूप बना लोगे बच्चों आए दिखाता हूं आपको अब आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि लूप जो है आपका वाइल कैसे बनेगा चलिए देखिए तो सबसे पहले आप क्या करेंगे वाइल को बनाना है इसका syntax देखिए सबसे पहले आप क्या लिखेंगे इनीशियल वैल्यू फिर आप क्या लिखोगे वाइल कंडीशन और उसके बाद वच्चों क्या होगा कंडीशन के अंदर कि स्टेट्मेंट जितने भी आप चाहते हैं और लगे हांथ आप सबसे आखरी में क्या लिखेंगे इंक्रिमेंट या डिक्रिमेंट देखिए यह है आपके लूप का स्ट्रक्चर द्यान से समझने की कोशिश करिए कैसे आप लूप बना रहे हैं यह आपको एकदम क्लियर यहां दिख रहा है सबसे पहले उसकी इनीशियल वैल्यू फिर वाइल के साथ आप क्या देंगे लूप की कंडीशन ज और फिर वैलू को आटो बनाओगे oraz तुम वैलू को क्या करोगे बच्चों घठाओगी तो उसका एक एग्जर। दिखाता हूं एक्जर। समझने की कोशिश करिये सब लोग कैसे बनता है एक्जर। ऑफ वाइल लूप ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा, तो आपको पहले ही example में बच्चों समझ में आ जाएगा, मालीजे मैंने एक variable बनाया i, जिसकी initial value कर दी 1, while i less than equals to, कहां तक चलेगा? 5 तक चलेगा, print आप करेंगे किसको? i को, और i is equal to i plus 1, यह देखिए, बले ही आसानी से आपका एक simple सा loop मैंने तयार कर दिया, अब आप इस loop को समझने की कोशिश करिए, सबसे पहले i की initial value क्या है? 1, loop में तीन बाते होती हैं, मैंने समझाया अभी आपको, वो तीन बाते कौन-कौन सी होती हैं, सबसे पहले i की initial value 1 हो गई, कब तक ये loop चलेगा? ये जो आपका लिखा है, इसको हम क्या कहेंगे? लूप की condition बूलेंगे, देखी, इसको मैं क्या बोलूँगा? लूप की condition, i कमान 1 है, कब तक चलेगा? जब तक i छोटा या बराबर रहेगा किसके? 5 के, अर्थात i कमान जैसे ही 5 से बाला होगा, आपका ये loop terminate हो जाएगा तो पहली बार i कमान क्या है? बुलिए 1 है, condition true है, i एक छोटा है 5 से, अंदर आएगा, print करेगा 1, i कमान 1 से 2 हो जाएगा, ये है आपका increment, ध्यान से समझेगा, i एक से 2 हो जाएगा, फिर i की value वापस आएगी checking पर, अब बताए, i कमान 1 से 2 हो गया, क्या 2 छोटा है कि नहीं पास से, 100% 2 छोटा है पास से, loop, condition true है, अंदर आएगा, true है न, i कमान फिर क्या print होगा, 2, i 2 से 3 बनेगा, फिर आएगा, condition फिर आपकी true मिलेगी, i कमान क्या print होगा, 3, 3 प्लस 1, उपर आएगा 4, 4 छोटा है पास से, जियां, condition true है, 4 की printing होगी, 4 प्लस 1, 5, 5, 5 से छोटा नह होगा, तो क्या होगा, आपका condition फिर true है, क्या print करेगा, 5, i कमान, 5 प्लस 1, क्या होगा, 6, 6, 5 से छोटा, नहीं होता, 6, 5 के बराबर, नहीं होता, loop की condition false हो गई, तो यह last output जो आया, आपका देख लिजे, यह आया बच्छो, कितने easily, मतलब यह तो मैं एक सिर्फ अभी आपक examples दिखा रहा हूँ, आगे चलके difficult examples भी हम लोग ले सकते हैं, लेकिन तरीका समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि बिना तरीके को समझे, आपको समझ में नहीं आएगा कि यह loops चलते कैसे हैं, तो मुझे उम्मीद है कि आपको while loop क्या है, किस प्रकार से बच्छो चलता है, कैस हम उसको use करते हैं, ये इतना आपकी समझ में आ गया होगा, आएए इसी करम में आगे बढ़ते हैं, और आपको एक और loop python का समझाने की कोशिश करता हो, जो की कौन सा loop बूला जाता है, for loop, देखिए for क्या है, इसको मैं कह रहा हूँ, it is a special loop, ये कैसा loop है, ये एक आपका special loop ह है, it is a special loop, which is used to execute, which is used to execute, or run on sequence, python में आपको आगे पढ़ाएंगे कभी sequence, sequence का मतलब होता है, ordered collection of items, तो basically ये जो for loop है न, ये किस लिए बनाया गया, मैंने कहा इसको special loop, क्यों इसको special कह रहा हूँ, क्योंकि ये operate करने के लिए बना है, किस पर बना है, sequence data type पर, यहां sequence का मतलब, तुम्हारा string भी हो सकता है, sequence का मतलब, तुम्हारा list भी बच्चों हो सकत है, और sequence का मतलब, आपका टपल भी हो सकता है, यानि for loop, basically जो design किया गया है, या basically जो बनाया गया है, वो विशेश तोर से चलाने के लिए, या मैं कहूं, आइटरेट करने के लिए, आइटरेट का मतलब होता है, दोहराना, किस पर आइटरेट करने के लिए, sequence पर example of for loop, कैसे for loop तुमारे चलते है, इसका example देखिए, suppose कि जिए आपने कोई string बनाई, str is equal to India, या इंडिया string है, double quote से डिनोटेड है, for i in, string का नाम str है ना आपके, जी या, print, यह देखिए, i हो गया, यहाँ पर i आपका variable हो गया, in operator है, किस पर चलेगा str, यह str क्या है, एक sequence है बच्चों, ध्यान दीजिएगा, कुछ नहीं करना, automatic तुमारा i का loop, str में जितनी values होंगी, आपको मालूम होना चाहिए, कि जो str तुमारा है, वो इस तरह से बनता है, string है, यह ordered collection होता है, तो ordered collection होगा, तो क्या होगा, उसके हर item का एक index value होता है, तो देखिए, i आपका हर position पर गूम गूम के, पहले आएगा 0th position पर, उसकी value क्या है, आई प्रिंट करेगा, फिर आई बलके कहां पहुँचेगा, वनत पोजिशन पर, n प्रिंट करेगा, फिर आई बलके कहां पहुँचेगा, 2nd position पर, t प्रिंट करेगा, similarly i कहां पहुँचेगा, 3rd position पर, 3rd position के value i है, और i बढ़ता हुआ कहां जाएगा, 4th position पर बच्चों, और फिर क्या है, a है, ये देखिए, पूरे string को इसने क्या कर दिया, traverse कर दिया, print कर दिया, बना दिया, तो उम्मीद करता हूँ, आपको कैसे चल ला है आपका for loop, basically ये design किया गया है, किस पर चलने के लिए, मैं फिर repeat कर रहा हूँ बच्चों, ये basically operate करने के लिए बनाया गया है, किस पर, sequence data type पर, और आपका जो for loop है, for loop आपका python में एक और function है range, range के द्वारा आप normal use भी कर सकते हैं, आइए दिखाता हूँ, example इसका, for, I in range, और आपने अगर दे दिया, बच्चों, 5, और print किया, किसको, किसको आपने print किया, I को print किया, तो यहाँ पर अब क्या होगा, आपका I का जो loop है, वो 0 से चलेगा, चार तक, यानि जो range की value है, उससे एक less, उसको छोड़ कर चलेगा, तो बताईए, जब 0 से 4 चलेगा, तो क्या output आएगा, 0, 1, 2, 3, 4, अर्था चलेगा वो 5 बार ही, repeat करेगा वो 5 बार, लेकिन start कहां से करेगा, 0 से करेगा, यानि 0, 1, 2, 3, 4, तो देखिए, इतने प्रकार से आपको या idea बच्चो लग गया होगा, कि loop क्या है, मैं फिर repeat कर रहा हूं, conclude कर रहा हूं, कि loop आपका, एक युक्ति है, एक तरीका है, जिसके दोरा आप python में, या किसी भी दुनिया की language में, देखिए, ये जो techniques हैं, ये किसी language पर dependent time होती, आप easily repeated task को execute कर सकते हो, perform कर सकते हो, python में दो loop है, for loop और बच्चों while loop, और थोरा थोरा आपको ये भी चलाना सिखाया, कि ये loop चलते कैसे हैं, कारे करते कैसे हैं, तो बच्चों आप हमारे साथ जूरिए, हमारे channels पे आईए, हमारे channel को app है, उसको download कीजे, unique group का app, google play store पे जाएंगे, तो unique group का app है, बच्चों download करके, तमाम courses उपलब्द हैं, आप उनको download कर सकते हैं, purchase कर सकते हैं, और full course को, यहाँ पर आपको idea मिल रहा होगा, कि पढ़ाई कैसे होगी, तो complete course को join करने के लिए, आप से निवेदन है, कि आप आएं, और unique group के app को download कीजे, videos में, description में जाएंगे, तो आपको mobile numbers मिल जाएं चैनल के call center के वहाँ पर आप call करके भी बच्चो further details ले सकते हैं, तो thank you very much, मुझे उमीद है कि आपको बिलकुल समझ में आ रहा होगा, बाकी complete course के लिए join कीजिए, purchase कीजिए और मिलिए, thank you very much, goodbye, नमस्कार.